दोस्तो ये एक computer का SMPS है अगर आपको इसको on करना है तो सबसे पहले एक metal का तार लेके green and black wire को आपको short कर देना है इसके बाद आपका SMPS start हो जाएगा अब आप इसको as a stable power source करके कोई भी electronics project में use कर सकते हो जब आप orange wire से power supply लोगे तो आपको मिलेगा 3.3 hold जब आप red wire से power supply लोगे तो आपको मिलेगा 5 hold और आप yellow wire से power supply लोगे तो आपको मिलेगा 12 hold